हालो एप्रिवान वेलकम टू आर न्यू टॉपिक आज का टॉपिक है वह मटेरियल स्टैकिंग मतलब कि जो भी हम यूज के लिए सामान ले रहे हैं जैसे कि आपको इसमें देख रहा होगा कि यह जो पॉर्कलिफ्ट है वो किस तरीके से उपर वाला सामान जो है वो उसको ल सामान को इतना अरेंज करके रखें कि हम जब दुबारा से हमें उसे यूज में लेना हो तो हम एजी ली उसको महां से उठा पाएं है ना तो इसी के बारे में इसमें बताया कि है कि मतिरियल स्टैकिंग करने से हमारे क्या के बेनेफिट्स होते हैं सबसे पहली बात तो हमें सारी चीज़े पता हो जाती है कि हमारे ये सामन जो है इस फॉर्कलिफ्ट सोटे का इतनी हाइट है इसकी और जो जो सामन कौन से सामन कहां अविलेबल है ये सारी चीज़े पता लग जाएंगी ठीक है तो material stacking क्या है एक तो ये चीज़ दूर करता है कि आपका manner way में de-stacking और stacking वो maintain करके रखता है चीज़े उसके बाद accidents को भी वो control करता है क्योंकि आपने जो सामन है जो तना भी आपका material है वो आपने well maintained रखा ठीक है आपको सारी चीज़े पता है कि कौन सा चीज़ कहां है और कितना मतलब कितनी height पर रखा हुआ है और well manner में रखा हुआ तो क् accidents भी नहीं होंगे हमें इस तरीके से सामान को maintain करके रखना है कि accidents ना होने पाए तो इसी के बादे में material बता रहा है हो क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए यही सारी बाते इस पर बता रहा है तो कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि जो material हमें use नहीं करना है ठीक है तो material नहीं use करना है जो तो हमने उसको कहीं भी रख दिया ऐसा नहीं करना है ठीक है क्योंकि देखिए जो सामान आपको use में है वो तो आप रखेंगे वहीं पर जो नहीं है उसको ऐसा नहीं है उसको भी stored place प पूरा all over यही बताया है कि आप चो भी material stacking कर रहे हैं वो proper way में करें ठीक है कोई भी problem ना आए next आपको आगे कि आपको कोई भी काम करना है उसके वज़े से आपको stacking आपकी properly नहीं है तो आपको उसी काम में दिक्कत आ रही है ऐसा भी नहीं करना है ठीक है तो यही सारी चीज़ेस में बताये कही है material stacking में कि safe access आपको maintain करके रखनी है सामन इधर उधर नहीं पिक्रा होना चाहिए जिसकी वज़े से आपकी safe access नहीं हो पाए ठीक है अगर देखे housekeeping properly होगी तो आपका safety भी proper रहेगी housekeeping proper नहीं होगी तो safety भी properly नहीं maintain की जाएगी ठीक है तो बहुत जादा ज़रूरी है material stacking safely करना अब देखे इसी में क्या है material stacking में एक eruption होता है eruption क्या होता है eruption जो होता है वो एक structure होता है timbers का steel body का या फिर किसी भी strong material का ठीक है जैसे की iron हो गया timbers हो गया इनका तो क्या होता है जैसे की हमें अपना जो भी material है वो हमें safe रखना है और उनको मतलब एक एक नीचे फिर उसकी उपर फिर उसकी उपर ऐसे रखना है तो हम क्या करते हैं एक eruption तैयार करते हैं अगर हम करना चाहते हो तो हमें पहले करना होता है इरेक्शन चीक है तो material stacking और यह जो दोनों चीज़ें है तो material stacking तो जो है वो पूरा यही है कि आप जो भी सामन use के लिए कर रहे हैं उसको किस तरीके से arrange कर करके रखें कि आपको भी दिक्कत ना हो और जिसे की accidents भी ना होने पाएं तो इसी के लिए आपको इसको well maintain करके रखना होगा जो सामन है जैसा है जो भी है forklift से उठ रहा है तो उसको man nature की तो रखना होगा कि forklift से अगर कोई उठाता है तो उसको कोई दिक्कत ना आए है ना तो वही इसमें चीज बताई गई है कि हमको इस तरीके से सामान रखना है कोई भी कि हमको कोई accident से face ना करना पड़े चीक है तो ये जो मैंने आज आपको construction safety का जो topic बताया है ये उतना जादा बड़ा topic नहीं है बहुत ये छोटा से topic है material stacking इसका नाम है जादा कुछ इसमें नहीं होता है हमें सिर्फ accidents रोकने है हमें accidents रोकने है तो हम सारी हर एक छोटी छोटी चीज़ पर देहात देंगे तो इसलिए हमने ये वाला topic किया है आज कि ताकि material stacking की वज़े से हम उसको अगर ना सीखे तो accidents की क्या क्या दिक्कते आ सकती है तो material stacking में ये है कि ये सारी चीज़ जो है well maintained and well ordered में रहनी चाहिए जिससे कि होने वाले जो accidents है उनको हम आगे के लिए रोक सके है ना उनकी रोक था हम कर सके चिक है ये मैंने आपको construction safety से ये topic के बारे में बताया था material static का तो मैं इसका erection का जो topic है वो भी आपको explain करूँगी ठीक है पर अभी के लिए ये ही erection में erection जो वो एक structural body part होता है जिसका धाजा बना के तयार किया जाता है foundation के लिए तयार किया जाता है footing, peering वगरा के लिए और उसके उपर फिर walls वगरा करके mansionry करके एक building भी तयार हो जाती है ठीक है तो ये मैंने आज आपको बताया so thank you